और चैप्टर का नाम है हमारा operating cycle. बहुत छोटा सा चैप्टर है। सबसे पहले नाम देख लेते हैं सर, operating cycle का मतलब क्या है और क्या करेंगे। ऑपरेटिंग का मतलब हमारा काम, काम यानी वर्क। और सर बिजनेस के अंदर वर्क का ना एक साइकिल होता है। साइकिल का मतलब आप कह सकते हो काइंड ऑफ that cycle यानी रिंग टाइप का है। और साइकिल का मतलब हर चीज का एक प्रोसेस होता है कि ये काम होगा, फिर इसके बाद ये काम होगा। जैसे आप फर्स्ट पढ़ोगे, फर्स्ट क्लास के बाद आप फिर जाओगे सेकंड क्लास में, थर्ड में, फोर्थ में, फिफ्थ में। तो ये क्या है, साइकिल है। आप फर्स्ट क्लास को पास करोगे, आप कहाँ पहुंच जाओगे, सेकंड क्लास में, थर्ड क्लास में। तो इसी तरीके से हमारा ना मैन्युफैक्चरिंग, जब हम कभी भी वर्क करते हैं ना, तो वर्क करने में ना हमारा साइकिल होता है। साइकिल क्या होता है, सबसे पहले रॉ मटेरियल होता है। आप ध्यान से समझिएगा, सबसे पहले क्या होता है, रॉ मटेरियल। सबसे पहले क्या होता है, आप ही की क्लास चल रही है। सबसे पहले क्या होता है, रॉ मटेरियल। अब रॉ मटेरियल को आप बनाने की तैयारी कर देते हो, रॉ मटेरियल खरीदा, कच्चा माल बनाने की तैयारी करोगे, दैट इज क्या आ जाएगा, अब आ जाएगा हमारा W I P. W I P का मतलब लास्ट क्लास में हमने डिस्कस किया था कि काम हमारा चलेगा। तो रॉ मटेरियल आप सामान खरीद के लाए, आपने काम स्टार्ट कर दिया, तो वो कहाँ चला गया, W I P. W I P जैसे होगा वो क्या हो जाएगा हमारा, क्योंकि डब्ल्यू I P में अगर कुछ एक्टिविटी कर दे तो वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है, फिनिश गुड्स। फिनिश गुड्स से फिर जैसे ही होगा आप क्या कर दोगे, उसे सोल्ड कर दोगे। क्या करोगे, सोल्ड कर दोगे। यानी ये आपका सोल्ड करने के बाद फिर पैसे आएंगे और फिर आप क्या खरीदोगे, रॉ मटेरियल, फिर डब्ल्यू I P होगा। तो ये एक तरीके से क्या है, हमारा साइकिल है। अब जब आप सामान को खरीदते हो तो इसमें भी आपका टाइम लगता है। सामान को जब डब्ल्यू I P में देते हो तो इसके अंदर भी टाइम लगता है। अपने लास्ट वाले में मैंने इसलिए पहले करा दिया, आपको पता था कि डब्ल्यू I P में दो महीने लग रहे थे, डेढ़ महीने लग रहे थे, लेकिन कैसे पता चल रहा था वो अब इस चैप्टर में सीखेंगे। डब्ल्यू I P से फिनिश गुड्स में बनने में भी टाइम लगेगा, एफ जी से sol में भी टाइम लगने वाला है। तो ये सारी चीजें क्या है कि आपका कितना टाइम, तो नेट operating cycle का मतलब इस काम को करने में आपका टोटल कितना टाइम लगेगा, पूरा टाइम। इसको हम जब सर्कल चलाएंगे तो टोटल कितना टाइम लगेगा हमें ये बताना है इस चैप्टर के अंदर, ठीक है ना। साथ के साथ इस चैप्टर में क्या बताना है कि साल में कितनी बार ये काम करेंगे, नंबर ऑफ operating cycle, साल में कितनी बार ये काम करने वाले हैं, एक तो ये भी बताना होगा। और साथ के साथ बताना होगा वर्किंग कैपिटल कितना रिक्वायर्ड होगा। यानी तीन चीजें इसमें पूछी जा सकती है आपसे सवाल में। सर तीन चीजें क्या-क्या पूछी जा सकती है operating cycle में, operating cycle में सर तीन चीजों को देखें, एक आपसे पूछा जाएगा नेट operating cycle, ये सर किसमें निकलेगा आपका, ये निकलेगा आपका डेज में। सर नेट operating cycle कैसे निकलेगा, फॉर्मेट देखिए। आपका सबसे पहले जो टाइम लगेगा किसमें, रॉ मटेरियल में। रॉ मटेरियल में क्या टाइम लगेगा आपको वो लिखेंगे, प्लस आपका किसमें टाइम लगेगा, डब्ल्यू आई पी में, वो लिख लेंगे, प्लस आपका किसमें टाइम लगेगा, फिनिश गुड्स में, वो लिख लेंगे, प्लस आपका किसमें टाइम जाएगा, डेटर में। इसके बाद ये आ जाएगा हमारा ग्रॉस टाइम। मैं नॉर्मल जनरल वर्ड यूज कर रहा हूं, बाकी मैं प्रॉपर लिख दूंगा। ग्रॉस टाइम मान लेते हैं या फिर ग्रॉस टाइम का चक्कर ही हटा देते हैं, यहां पे हम रख लेते हैं। इसको हम एवरेज कलेक्शन पीरियड भी बोलते हैं। एक यह होगा हमारा क्रेडिटर से, क्रेडिटर में हमारा टाइम कंज्यूम नहीं होगा, क्रेडिटर हमें टाइम देते हैं कितने टाइम के लिए, क्रेडिटर में हमारा टाइम, इन सभी को जब माइनस करेंगे तो आ जाएगा net operating cycle. Question raise होता है कि सर ये सभी कुछ क्या हमें गिवन होगा सवाल में, जो आप बता रहे हो ये टाइम वगैरह, क्या ये टाइम क्वेश्चंस में गिवन होगा? नहीं, आपको ये सभी के सभी फाइंड करने पड़ेंगे। आपको ये भी फाइंड करना है, ये सभी के सभी क्या करने पड़ेंगे, फाइंड। यानी सर इसको फाइंड करने का कोई तरीका है क्या? बिल्कुल, इसके कुछ फॉर्मूले हैं, कुछ बेसिक्स हैं, उसको देखेंगे फिर ये निकाल लेंगे। तो पहला पैटर्न है हमें number of operating cycle, net operating cycle निकालना है किसमें, टाइम में। दूसरा पॉइंट आएगा इसमें कितने नंबर ऑफ operating cycle है, नंबर ऑफ operating cycle. और sir number of operating cycle जो पूछा जाएगा ना आपसे, हमेशा पूछा जाएगा ईयर में, कि एक साल में आपके कितने नंबर ऑफ operating cycle है ईयर में।
इसका फॉर्मूला तो यही लिख देते हैं सर। कैसे पता चलेगा एक साल में कितने नंबर हैं? तो आपका 360 days divided by net operating cycle, इसको मैं एनओसी कह देता हूं, net operating cycle, short form में थोड़ा सा एनओसी, ठीक है ना। अगर 360 में एनओसी लगाओगे तो आपको क्या निकल के आ जाएगा, नंबर ऑफ एक साल में कितने नंबर होंगे। अगला होगा हमारा working capital requirement, working capital requirement. Next होगा working capital रिक्वायरमेंट। सर इसके भी बहुत आसान है, कितनी वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट है, तो इसमें हमें दो तीन चीजों को बातों का ध्यान रखना होता है, जैसे जैसे सवाल में आएगा वैसे हम कर लेंगे। हालांकि आरपी रस्तोगी बुक के अंदर दो ही चीजें पूछी गई है सवाल के अंदर, एक ये और ये एक ये, लेकिन एग्जाम के अंदर ये वाला भी पार्ट पूछा गया है, तो इसलिए मैं ये वाला पार्ट भी कवर करूंगा। जिसके पास बुक है उसके अंदर ये दोनों पार्ट के तो क्वेश्चंस मिल जाएगा जो हम करने वाले हैं। सबसे पहले हम इसको कवर करेंगे। इसको कवर करने के क्या, ये दोनों तो आपस में कनेक्टेड है, वन मिनट का काम है, अगर ये आ गया तो ये भी आ जाएगा। इसको कवर करने के लिए हमें इनके फॉर्मूले को जानना होगा कि किस तरीके से क्या अप्लाई करेंगे। <clears throat> तो सबसे पहले हमें निकालना होगा रॉ मटेरियल में कितना टाइम लगेगा। तो सर रॉ मटेरियल में निकालने के लिए आपको ऊपर लिखना होगा एवरेज रॉ मटेरियल, डिवाइड करना पड़ेगा किससे सर, डिवाइड करना पड़ेगा आपको या तो मटेरियल से या मटेरियल कंज्यूम या फिर आपका टोटल परचेज, इन सभी का इस्तेमाल कर सकते हैं हम। और मल्टीप्लाई बाय आपका 360 क्वेश्चन कहता है तो ठीक, नहीं तो फिर 365। तो एक ये टाइम निकल जाएगा आपका, किसका, मटेरियल जो हम परचेज करते हैं उसके अंदर हमारा कितना, यानी स्टॉक में कितना टाइम रहता है रॉ मटेरियल के। कैसे निकलेगा एवरेज रॉ मटेरियल। सर अब क्वेश्चन आता है सर एवरेज कैसे निकालोगे, लास्ट में बता देंगे, वैसे आपको पता होना चाहिए किसी भी चीज का एवरेज कैसे निकालते हैं, opening plus closing divisible by two, opening plus closing divisible by two, ठीक है। इसके बाद अगला क्या था सर, जैसे रॉ मटेरियल होगा किसमें जाना पड़ेगा बताओ, रॉ मटेरियल हुआ, अगला स्टेप कहां चले जाएंगे हम, डब्ल्यूआईपी में। तो सर डब्ल्यूआईपी कैसे निकालेंगे, work in progress वर्क इन प्रोग्रेस में क्या लगेगा? Average W I P divided by cost of production into में 360 या 365 एज पर जो क्वेश्चन कहता है। अब हमें समझ रहा है एवरेज, एवरेज एक बार किसी का भी समझ जाएँगे, सबका हमें पता चल जाएगा। अब कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कैसे निकाला जाएगा? आपने अभी सेमेस्टर चार खत्म किया है तो सेमेस्टर चार में याद होगा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कैसे निकाला जाता था, किसमें? कॉस्ट शीट वाले पार्ट में। कैसे निकालते थे कॉस्ट शीट वाले पार्ट में? ओपनिंग स्टॉक जिसमें प्रोडक्शन यूनिट निकालते थे। तो मैं यही लिख देता हूं कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, जो चीजें यहां लिखना है साथ के साथ लिख देते हैं। Cost of production is equal to opening, अगर ना गिवन हो, ऑलवेज गिवन होगा, opening stock plus direct expense, और यहां पे मैं ओपनिंग स्टॉक को प्लस ना करके यहां लिख देता हूं क्लोजिंग स्टॉक, या फिर ऐसा करते हैं, आपका ना एक बहुत स्टार्टिंग से चल रहा है, फॉर्मूले को इधर उधर कर लीजिएगा। हम निकाल लेते हैं कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड, ठीक है। इसका फॉर्मूला क्या होता है? ओपनिंग स्टॉक, ये सबको याद रहता है, प्लस में परचेज, प्लस में आपका डायरेक्ट एक्सपेंस, याद है, और माइनस क्या कर देते हैं, यानी आपको कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड ये सारी बातें दे दे और ओपनिंग स्टॉक दे दे, क्लोजिंग स्टॉक सब कुछ दे दे, और सिर्फ आपका ये वाला पार्ट मिसिंग कर देगा वो, इसी को कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कहेंगे हम। सिर्फ जो भी बैलेंसिंग फिगर निकलेगा जिसे आप परचेज कहते हो, वही क्या निकल के आएगा आपका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। यानी आपको कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड भी दे देता है, आपको ओपनिंग स्टॉक भी दे देता है, आपको क्लोजिंग स्टॉक भी दे देता है। तो आपका जो निकलेगा वो क्या निकलेगा? कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। और इस कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन का कहां इस्तेमाल कर लेंगे? यहां पे कर लेंगे, ठीक है ना, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। बस ध्यान देना, ये जो ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक होगा ना, ये रॉ मटेरियल का होगा। किसका होगा ये? रॉ मटेरियल का। लिख देता हूं, ये होगा हमारा रॉ मटेरियल का।
ये होगा रॉ मटेरियल, क्योंकि हमारे पास तीन तरीके के स्टॉक होते हैं ना, आपका रॉ मटेरियल, डब्ल्यूआईपी और फिनिश गुड्स, तीन तरीके के होते हैं, तो तीनों तरीके के यहाँ पे होंगे। तो यहाँ पे किसका लेना है आपका ओपनिंग का, और इसमें डब्ल्यूआईपी का भी आ जाएगा, प्लस डब्ल्यूआईपी, और यहाँ पे भी प्लस डब्ल्यूआईपी। हालांकि इतना कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन नहीं आता, क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल आता है, लेकिन मैं बता के चल रहा हूं। तो यानी ओपनिंग स्टॉक कौन कौन सा लेना है सर इसमें, इसमें रॉ मटेरियल वाला भी ले लेना है और डब्ल्यूआईपी। कॉस्ट शीट याद करो, जिन बच्चों ने कॉस्ट शीट पढ़ा है तो कॉस्ट शीट के अंदर हमारा क्या होता है, ओपनिंग स्टॉक क्लोजिंग स्टॉक भी आ जाता है, फिर डब्ल्यूआईपी के बाद ही तो निकलता है हमारा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, तो वही चीज है ये, ठीक है। चलिए इसको थोड़ा क्लियर कर देते हैं। इसके बाद अगला स्टेप क्या आ जाएगा हमारा एफजी की तरफ। नेक्स्ट स्टेप क्या चला जाएगा हमारा एफजी में, अगले पेज पे लिख लेते हैं, Finish goods. Sir finish goods कैसे निकालेंगे? निकालेंगे average finish goods divided by, अब यहां पे आ जाएगा cost of goods sold. Sir cost of goods sold कैसे निकलता है? Sir cost of goods sold का देखो formula, cost of goods sold ये निकलता है opening stock plus purchase, purchase की जगह पे लिखेंगे प्लस प्रोडक्शन। सर प्रोडक्शन कहां से आएगा? जो पीछे से निकला था ना, यही production minus closing stock. Sir पीछे भी ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक था, हाँ फर्क है, ये कौन सा होगा हमारा फिनिश गुड्स वाला। आपको कॉस्ट शीट थोड़ा सा दिमाग में रखना है तो आपको सारी बातें एकदम क्लियर रहेगा कि सर ये कौन सा लिया करते थे हम, फिनिश गुड्स वाला। यहां तक क्लियर है? ठीक है सर, चलिए आगे। <coughs> फिनिश गुड्स के बाद आगे क्या बनेगा हमारा डेटर। डेटर में कितना टाइम लगेगा? तो फॉर्मूला कहता है average debtor divided by debtor बनता है हमारा क्रेडिट सेल से, क्रेडिट सेल से इनटू में 365। सर क्रेडिट सेल्स बताने की जरूरत नहीं है, अगर टोटल सेल्स पता हो और कैश सेल्स पता हो तो टोटल सेल्स में से अगर हम कैश सेल्स को घटा देते हैं तो क्या बचता है, क्रेडिट सेल। ये बिल्कुल बेसिक सी चीजें हम बहुत स्टार्टिंग में पढ़ चुके हैं तो इसमें ज्यादा डिटेल में नहीं जानते। इसके बाद क्या होगा, क्रेडिटर, क्रेडिटर में कितना टाइम लगा, तो एवरेज क्रेडिटर डिवाइडेड बाय, अब ये बनता कैसे है, परचेज से, और कौन सा purchase, credit purchase, into 365 कर दिया। कई बार अब यहाँ पे ना सरकमस्टांसेस ऐसा बनता है कि मान लिया जाए, आप ध्यान दीजिएगा, मैंने इसके नीचे बहुत सारे पॉइंट लिखे लेकिन इसके नीचे नहीं लिखे। कई बार आपको ये सब कुछ ना गिवन हो, cost of goods sold given हो, तो हम यहाँ पे ना cost of goods sold COGS बोलते हैं, ठीक है ना, यहाँ कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड भी इस्तेमाल कर सकते हैं अगर हमें कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन नहीं मिल रहा। सेम यहाँ पे कई बार आपको अगर मान लो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड ना गिवन हो तो आप कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन का भी इस्तेमाल कर सकते हो ऑल्टरनेटिव पॉइंट में, ठीक है। यहाँ पे क्रेडिट सेल्स ना गिवन हो तो टोटल सेल्स भी इस्तेमाल कर सकते हो। मैं बताता जा रहा हूं, आप ध्यान से लिख लीजिएगा फुल फॉर्म, जब आप दोबारा नोटिंग करेंगे ना वीडियो देख के तो लिख लीजिएगा। क्रेडिट परचेज ना पता हो तो यहाँ पे टोटल परचेज भी लिया जा सकता है ऑप्शन में, ऑल्टरनेटिव में, क्योंकि कई बार ऐसा भी हो सकता है ना कि हमने सारा का सारा खरीदारी कैसे किया है, क्रेडिट परचेज पे ही किया है सारा का सारा, ठीक है। तो ये क्या है सर हमारा फिनिश गुड्स। अब आ जाइए आगे, अभी हमने क्या देखा था, सबसे पहले क्या देखा था सर, एक सर्कल चलेगा, रॉ मटेरियल, यानी रॉ मटेरियल में कितना समय लगेगा, मान लो इसके अंदर समय कितना लगता है, ये आगे ही देख लेते हैं <clears throat> कैसे टाइम निकालेंगे। हम मान लेते हैं एक सर्कल है ये, ठीक है ना। सबसे पहले raw material, sir raw material में कितना टाइम लगेगा, मान लेते हैं दस दिन लग गए। फिर क्या आएगा हमारा W I P, sir W I P में यहां से यहां तक कितने टाइम लग गए, पंद्रह दिन लग गए। फिर क्या आएगा F G, sir F G में कितने लगे सर, पांच दिन लग गए। इसके बाद क्या आएगा डेटर, यानी सेल्स, डेटर में कितना टाइम लगा। इसके बाद आता है क्रेडिटर, और क्रेडिटर नेगेटिव होता है क्योंकि ये सारे ना हमें पैसे, देखो ये सारे वो टाइम पीरियड है जिसमें हमें इंतजाम करने पैसे के, और ये वो टाइम पीरियड है जिसमें क्रेडिटर हमें बेनिफिट दे देगा। मान लो आपको टोटल बीस दिन के लिए पैसा चाहिए और उसमें से पांच दिन का आपको उधारी कहीं से मिल रहा है, तो नेट में आपको पंद्रह दिन का ही पैसा चाहिए ना, तो आपको पंद्रह दिन बताना पड़ेगा नंबर ऑफ operating cycle. हालांकि मैं क्रेडिटर हटा देता हूं, हटा देता हूं क्रेडिटर, मैं दोबारा लिख देता हूं और इसका फॉर्मूला भी यहीं पे मैं प्लॉट कर दूंगा, ठीक है, अच्छे से लिख देते हैं ताकि आपको क्लियर रहे। चलिए सबसे पहले हमारा होगा raw material. Raw material sir इसका फॉर्मूला क्या है, जहां जहां मौका मिलेगा मैं बताता जाऊंगा। क्या लिखा था, average raw material divided by purchase या फिर रॉ मटेरियल कंज्यूम, ठीक है।
इनटू में क्या करते हैं? तीन सौ पैंसठ और साठ मे बी सिचुएशन। इसके बाद किसमें जाएँगे हम? डब्ल्यू आई पी। सर क्या फॉर्मूला बताया डब्ल्यू आई पी का? Average W I P divided by cost of production, क्योंकि आप याद करो डब्ल्यू आई पी तक तो हमारा प्रोडक्शन ही होता है ना। इसके बाद कहां जाएँगे सर हम? आगे चलता जाएगा, समय चलता जाएगा और आ जाएँगे हम फिनिश गुड्स। फिनिश गुड्स क्या होगा? Average finish goods divided by finish goods कहां से निकलता था? Cost of goods sold, C O G S, into में तो रहेगा ही 365। चलते जाएँगे चलते जाएँगे तो क्या बनेगा सर हमारा? डेटर। सर डेटर का फॉर्मूला क्या था? एवरेज डेटर डिवाइडेड बाय क्या, किससे बनता है debtor sir? Credit sales, into में 365, व्हाटएवर आपको जो भी लगे वो आप यूज कर सकते हो, ठीक है ना। तो ये था हमारा टोटल। और क्रेडिटर का भी आपको पता है कि क्रेडिटर का क्या होगा, ये सारे फॉर्मूले को मैं हाईलाइट कर देता हूं ताकि आपको याद हो जाए। यानी आप इसमें देखोगे ना तो ऊपर तो सबका एवरेज ही है, इसमें भी ऊपर एवरेज, इसमें भी जैसा नाम उसका एवरेज। अगर रॉ मटेरियल है तो रॉ मटेरियल का एवरेज, डब्ल्यू आई पी है तो डब्ल्यू आई पी का एवरेज, फिनिश गुड्स है तो फिनिश गुड्स का एवरेज, डेटर है तो डेटर का एवरेज। डिवाइड बाय आपका बदल जाएगा हर किसी में। एक क्रेडिटर का मैं यहां लिख देता हूं, क्या आएगा? एवरेज, और क्रेडिटर बनता कैसे है? क्रेडिट परचेस इनटू में 365। तो इसको याद रखना भी बहुत मुश्किल नहीं है, सिंपल सा है। और मान लो इसमें लग गए 10 दिन, इसमें लग गए 5 दिन, इसमें लग गए 10 दिन, इसमें लग गए मान लो 5 दिन, और इसने हमें दे दिया 15 दिन, ठीक है। तो टोटल हमारे पास से टाइम जो लगा ना ऑपरेटिंग में करने में, तो 10, 5, 15, 10, 25 और 5, 30 दिन तो हमारे चले गए, जिसमें से 15 दिन हमें बेनिफिट मिल गया। तो नेट operating cycle क्या हो गया सर? 15 डेज का नेट operating cycle आएगा। फॉर्मेट देखिए, रॉ मटेरियल में कितना टाइम लगा निकाल लोगे, ये टाइम है, अमाउंट नहीं लिखना, ये टाइम है। इसके बाद डब्ल्यू आई पी में कितना टाइम लगा है ये भी निकाल लोगे, एफ जी में टाइम सबको जोड़ दोगे और क्रेडिटर को क्या करोगे, माइनस कर देंगे, ठीक है ना। तो इस तरीके से हम एक सवाल देख लेते हैं पहले, और इसके ना कुछ टेक्निकल और भी नाम है, सवाल के बीच बीच में करते जाएँगे। पहले यहां तक आपको फॉर्मूला क्लियर होना चाहिए और उसी फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हम चलेंगे।
देखिए आपको सारी चीजें गिवन है और कहता है करंट working capital cycle निकालना है, और इसको working capital cycle का नाम दिया है उन्होंने। क्वेश्चन विजुअल है। एवरेज फिनिश गुड्स 360 है या 365? हाँ, कुछ बच्चों का डाउट आ रहा है, तो देखो 360 और 365 एज पर क्वेश्चंस गिवन। अगर क्वेश्चन नहीं कहता तो ऑलवेज आप 365 लेके ही करेंगे, ठीक है। मैं भी करूंगा, जैसे इस सवाल के अंदर कहीं भी क्वेश्चन में कुछ नहीं बोला तो जनरली मैं जो है ना वो 365 लेके करूंगा, लेकिन अभी देखना कुछ सवाल ऐसे आएंगे जहां पे वो बोल देगा कि साल में आपको 360 दिन ही मानना है, तो हम 360 दिन के हिसाब से उसको करेंगे, ठीक है ना। चलिए चलिए सर, सीओजीएस का फॉर्मूला टू दो कैसे हो गए, हो सकता है? सीओजीएस का फॉर्मूला दो कैसे हो सकता है? चलो सीओजीएस का फॉर्मूला दो, मुझे था कि इसमें डाउट आएगा, इसलिए मैं सीओजीएस का फॉर्मूला यहाँ पे सीओजीएस ना बोल के मैं और कुछ नाम दे देता हूं, इसका नाम दे देते हैं cost of goods production, production ही दे देते हैं। चलो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन यही बोल देते हैं, क्योंकि मैं कुछ सम, बच्चे कुछ गलत ले जाएं, प्रोडक्शन इन सभी को कर दें माइनस प्लस, प्रोडक्शन आ जाएगा आपका, ठीक है। वो जब ये वाला एप्लीकेबल हो जाता है जब आपको कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड दे देता। अब क्लियर है, चलो अलग कर दिया। और बताइए, और ये शॉर्ट में भी आपको पता चल गया कैसे करेंगे, क्लियर है। सवाल को देख लें सर, क्वेश्चन में क्या कहता है? कहता है सर सेल्स हमें दे रखा है। अब सेल्स क्या होगा सर, हमारा डेटर वाला पार्ट है ना, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन दे दिया, परचेज दे दिया, ये क्या होगा क्रेडिटर, रॉ एवरेज दे दिया, ये देखो और क्या आसान काम चाहिए, एवरेज सब कुछ दे दिया आपको। आपको क्या करना है इसमें बताओ, सिर्फ फॉर्मूले में रखना है और काम हमारा हो जाएगा इजीली। तो सबसे पहले हम फॉर्मेट बना लेते हैं, आपको जो एग्जाम में करके आना है तो ये भी पता होना चाहिए कैसे करना चाहिए एग्जाम के अंदर पेपर में, तो वो भी मैं बता देता हूँ। ये रहा हमारा अमाउंट, पूछा गया करंट operating cycle, तो ऊपर यही लिखोगे, ठीक है। अब एक एक करके हम फॉर्मूले को भी इनसाइड में लिखते जाएंगे और सॉल्व करते जाएंगे। फॉर्मूला मैं थोड़ा शॉर्ट में लिख सकता हूं। तो सबसे पहले रॉ मटेरियल है ना, रॉ मटेरियल का फॉर्मूला यहीं लिख देते हैं, एवरेज रॉ मटेरियल, आपको एग्जाम में ऐसे ही करना है, डिवाइडेड बाय आपको रॉ मटेरियल कंज्यूम नहीं तो अब परचेज, तो यहाँ पे रॉ मटेरियल कंज्यूम तो कहीं मिल ही नहीं रहा, तो हम क्या इस्तेमाल कर लेंगे यहाँ पे, परचेज इस्तेमाल कर लेंगे। अब कुछ नहीं बोल रहा तो तीन सौ पैंसठ ये फॉर्मूला हो गया, इस फॉर्मूले को सॉल्व करके दिखा देंगे। तो एवरेज रॉ मटेरियल देखो तो आपको कितने दे रखे हैं, अस्सी, और परचेज दे रखे हैं कितने, छह सौ इंटू में तीन सौ पैंसठ। टोटली का काम लास्ट में कर लेंगे, ठीक है। और ये मैंने अमाउंट गलत लगा दिया, ये किस में आएगा सर, डिजिट टाइम यानी डेज में, ठीक है ना। चलो अब इसके बाद क्या आएगा हमारा, W I P. W I P में क्या करें हम sir, average W I P divided by cost of production, short form use कर रहा हूं मैं, यहां पैंसठ आएगा। तो सर एवरेज डब्ल्यू आई पी सवाल में गिवन है, बिल्कुल गिवन एटी फाइव डिवाइडेड बाय, क्या हमें कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन गिवन है, बिल्कुल गिवन है, इनटू में थ्री सिक्सटी फाइव, बाद में टोटलिंग। इसके बाद किस पे आ जाएंगे हम, एफ जी में। एफ जी का क्या फॉर्मूला है, average F G divided by cost of good sold, C O G S into में थ्री सिक्सटी फाइव। अब यहां सवाल में मजे की बात देखो, एवरेज एफ जी तो दे रखा है एक सौ अस्सी, लेकिन कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड नहीं मिल रहा। तो मैंने क्या बताया, जब कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड ना मिले तो क्या यूज कर लेंगे, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, ठीक है, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कितना है हमारा, इक्कीस सौ इस्तेमाल कर लेंगे ऑल्टरनेटिव बेसिस पे। चलिए इसके बाद क्या आ जाएगा, डेटर। डेटर में कितना पैसा फंसेगा, average debtor divided by purchase नहीं आएगा, यहां पे क्या आएगा, सेल्स इंटू थ्री सिक्सटी फाइव। तो अगर हम एवरेज डेटर की बात करें तो यहां पे सवाल में दे रखा है कितने, तीन सौ पचास डिवाइडेड बाय एवरेज डेटर दे रखा है, एवरेज डेटर आपको, एवरेज डेटर तो ले लिया, सेल्स, सेल्स सबसे ऊपर ही दे रखा है आपको तीन हजार इंटू तीन सौ पैंसठ। अब यहां से लेस कर देंगे क्या सर, इसे ना ग्रॉस operating cycle भी बोल देते हैं, ग्रॉस, जैसे कि हमारा करंट एसेट्स था ना, ऐसे ग्रॉस ऑपरेटिंग, अभी हम नेट में ही कर लेते हैं। क्रेडिटर, इसे क्रेडिटर में क्या आएगा हमारा, average creditor divided by purchase ही आएगा यहां पे भी, और इंटू थ्री सिक्सटी फाइव। तो सर एवरेज क्रेडिटर तो हमें दे रखा है नाइन्टी डिवाइडेड बाय परचेज पता है हमें कितने हैं, इक्कीस सौ इंटू तीन सौ, परचेज छह सौ, इक्कीस सौ है, छह सौ है, छह सौ, ठीक है। अब फटाफट से इसका आंसर निकाल लेते हैं।
अस्सी डिवाइडेड बाय छह सौ इंटू थ्री सिक्सटी फाइव। अब ये ना पॉइंट में आ रहा है तो मैं पॉइंट में अड़तालीस पॉइंट छः आ रहा है तो मैं इसको फोर्टी नाइन कर दूं, फर्क नहीं पड़ता, कुछ पॉइंट में फर्क आ जाएगा आंसर में, दिक्कत वाली बात नहीं है। ये आ रहा है चौदह पॉइंट सात तो इसको पंद्रह कर देते हैं। अब ये आ रहा है इकतीस पॉइंट समथिंग तो इसको थर्टी वन ही कर देते हैं। ये आ रहा है बयालीस, ये चौवन यानी पचपन कर देते हैं इसको, ठीक है। अब इसको टोटल कर लेते हैं तो ये क्या आ जाएगा, net operating cycle. Net operating cycle कैसे निकालें, 49 प्लस 15 प्लस 31 प्लस 42 माइनस 55। सर ये सवाल ना 82, ये सवाल कई बार 15 नंबर का पूछा गया है, इस टाइप का क्वेश्चन आप देखेंगे। लास्ट टाइम भी जो आया था ना रेगुलर के कॉरेस्पॉन्डेंस के एसओएल वाले में operating cycle आया था उसमें, ठीक है। अब इसमें एक क्वेश्चन पूछ लिया, नंबर ऑफ operating cycle बताइए, number of operating cycle very simple, 365 divided by net operating cycle. 365 तो फॉर्मूले का हिस्सा है, और कितने थे 82, तो यानी एक साल में आपके कितने चक्कर लगेंगे, एक साल में लगेगा 365 डिवाइडेड बाय 82, यानी 4.45 राउंड आपके इतने बार आपको इतने टाइम पे पैसे चाहिए। तो नंबर ऑफ क्या आ गया हमारा operating cycle. किसी को कोई दिक्कत कोई परेशानी देख लीजिए, है किसी को दिक्कत? क्लियर है? क्रेडिटर माइनस इसलिए करते हैं, अब ये वाला ना हमें पैसे की जरूरत है, हमें रॉ मटेरियल में अपने उनचास दिन लगाने हैं भाई, डब्ल्यू आई पी में पंद्रह दिन लगेंगे, इकतीस दिन हमारे फिक्स, बयालीस दिन में डेटर। तो ये यहां से यहां तक जो टाइम आएगा ना, इन टाइम के ड्यूरेशन में क्या रहेगा कि यहां से यहां तक के टाइम के अंदर हमारे पैसे फंसे रहेंगे मार्केट में, क्योंकि रॉ मटेरियल खरीदोगे उसमें भी पैसा जाएगा, डब्ल्यू आई पी में लेबर वगैरह में पैसा जाएगा, फिनिश गुड्स में स्टॉक गोडाउन में पैसा जाएगा, उधार बेचा तब भी पैसा जा रहा है, ये आपके पैसे। लेकिन आपको पचपन दिन का अगर आपको क्रेडिटर टाइम दे रहा है तो आपको नेट में तो बयासी दिन चाहिए। आप अगर टोटल काउंट करोगे तो ये बयासी से ज्यादा बन रहे हैं हमारे, लेकिन आपको पचपन दिन का सामने वाला पार्टी उधार दे रहा है, लेबर बोल दे कि भैया मैं इतने टाइम के बाद पैसे ले लूंगा, तो वो टाइम मेरा बच जाएगा, तो इसलिए माइनस कर देते हैं हम क्रेडिटर के टाइम को।
ठीक है, ये जो लिखा है ये ईयर में आंसर आया कि एक साल में इतने नंबर ऑफ operating cycle होगा। Number of operating cycle year में आएगा। ये number of operating cycle days में है और ये आता है नंबर ऑफ operating cycle एक साल में, मतलब ये चार साल मत बोल देना कि कितने बार सर्कल लगेगा, ये भी मान के चलो 4.45 मंथ में हर बार मुझे इतने पैसे की जरूरत पड़ेगी। आपको 82 डेज में पैसे की हर बार जरूरत पड़ेगी, तो पहला 82 डेज खत्म होगा, फिर अगले 82 डेज के लिए, फिर उसके अगले 82 डेज के लिए, तो साल में कितनी बार आपको पैसे की जरूरत पड़ेगी, तो 4.45 बार टाइम है ये, एक एक्चुअल में ये इतने टाइम है। सर अमाउंट में zero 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 questions में है, अच्छा ये जीरो नहीं लिया तो फर्क क्या पड़ता है, तीन जीरो ऊपर भी तीन जीरो नीचे भी, वो कैंसिल आउट होकर यही आंसर आना है। अगर आप बोलते हो सर जीरो जीरो नहीं लिया तो जीरो लेंगे तो तीन जीरो ऊपर भी लगाने होंगे, तीन जीरो नीचे भी, वो कैंसिल आउट होकर यही डिजिट आ जाएगा। ठीक है, हाँ लिख सकते हैं तीन, पर हमें तो डेज में निकालना है ना, वो तो बोल ही नहीं रहा, हमने जीरो से जीरो काट दिया मान के चलो। बिल्कुल फर्स्ट क्लास है आपकी, तो ये भी आज की फर्स्ट क्लास ही है इस चैप्टर की। हाँ जी,
डब्ल्यू आई पी में डब्ल्यू आई पी है तो ओपनिंग क्लोजिंग में दोनों डब्ल्यू आई पी वाला ही लेंगे। रॉ मटेरियल में तो रॉ मटेरियल वाला ही लेंगे।
हाँ अब एवरेज निकालने का कुछ बच्चों को फॉर्मूला, क्योंकि यहाँ तो दे रखा है, तो एवरेज कैसे निकालोगे, opening stock plus closing stock divided by, अब किसका ओपनिंग किसका क्लोजिंग वो आपको देखना होगा। फिनिश गुड्स में फिनिश गुड्स, डब्ल्यू आई पी में डब्ल्यू आई पी, परचेज में परचेज, क्रेडिटर में क्रेडिटर, डेटर में डेटर। क्लियर है यहाँ तक?